इतिहास की दिल्चस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें लिव हिस्ट्री इंडिया चिंसुरा का ये कबरिस्तान पश्चिमी बंगाल में डच याने निदरलाइन के नागरिकों की आखरी निशानी है ये पश्चिमी बंगाल के हुगली नदी के तड़ पर स्थित है तकरीवन 400 साल पहले पानी से लबालब भरी हुगली नदी का किनारा यूरोप से आये सौधागरों और फॉजियों को इतना बसंद आया कि वो यहीं ठहर गए यानि यहाँ एक छोटा सा यूरोप बस गया चिंसुरा डच लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण स्थान बन गया जहां उनकी एक फैक्टरी भी थी उत्तरी इलाके यानि बंदेल को पुर्तगालियों ने अपना ठिकाना बना लिया डख्षन के चंदरनगर में फ्रांसीसी बस गया अंग्रेजों ने कलकत्ता पर कबजा जमा लिया इस इलाके पर कबजा करने के लिए डच, अंग्रेजो, फ्रांसीसियों और पुर्तगालियों ने आपस में खूब जंगें लड़ी क्योंकि ये इलाका कपड़े की बहतरीन किस्म के लिए बहुत मश्वूर है, खास्त और से मल-मल इस तरह का बहतरीन सूती कपड़ा दुनिया में कहीं और देखने को मिल ही नहीं सकता जब आप चिंसुरा जाएंगे तो दो अलग-अलग दुनिया में बढ़ जाएंगे चिंसुरा में डच कबरिस्तान दर्शनियस थलो में से एक है ये कबरिस्तान अठारवी और उन्नीसवी सदी से मौझूद है और यहां करीब 45 कबरे हैं ये कबरिस्तान डच गवर्नर लुईस टेलफर्ड ने सन 1743 में बनवाया था दिल्चस बात ये है कि वैसे तो ये डच कबरिस्तान है लेकिन यहां अंगरीज भी दफन है कबरिस्तान में कई छोटे-छोटे मगबरे भी हैं जो लोगों ने अपने प्रियजनों की याद में बनवाये थे मौझूदा समय में ये कबरिस्तान भारतिय पुरातत्व विभाग के अंतरगद आता है चिंसुरा से थोड़ा बाहर जाएंगे तो वहां एक सुन्दर सफेद मगबरा है जिसकी छत पर एक गुंबद है ये मगबरा सुजाना अना मारिया इट्सका है जिनका सन 1809 में निधन हो गया था ऐसा माना जाता है कि हिंदे फिल्म साथ खून माफ उन्ही की कहानी पर बनी थी लेकिन सन 1825 में डच ने अंग्रेजों के कबजे वाले सुमात्रा के बदले में चिंसुरा अंग्रेजों को सौब दिया उत्तरी चिंसुरा में जब आप बंदेल पहुचेंगे तो वहां आप पाएंगे दबैसिलिका ओफ होली रोजरी जिसे बंदेल चर्च के नाम से जाना जाता है इसे 1660 में पुर्तगालियों ने तब बनवाया था जब ये शहर उनके कबजे में था मशहूर बंगाली लेखक शरत चंदर चाटर जी भी यहीं रहते थे यहीं उन्होंने राश्ट्रिय गीत वंदे मातरम भी लिखा था दक्षिन की तरफ चंदनगर है ये शहर अपनी खुबसूरत इमारतों के लिए मशहूर है अठारवी शताबदी में ये एशिया में फ्रांसिसियों का सबसे महत्वपूर्ण इलाका था चंदनगर फ्रांसिसियों को कैसे मिला इसकी कहानी भी दिल्चस्प है सन 1688 में यहां के मुगल सुबेदार को 40,000 सिक्के देकर एक फर्मान जारी करवा लिया और नदी किनारे का ये इलाका फ्रांसिसियों के कबजे में आ गया फ्रांसिसियों ने सन 1996 में हुगली के किनारे एक ट्रेडिंग पोस्ट कायम किया और जिसके बीच में लिखा था फोर्ट दी ओर्लेंज चंदन नगर भारत पर कबजा करने के लिए अंग्रेजों और फ्रांसिसियों के बीच लड़ी गई खतरनाक लड़ाईयों का गवा भी रहा है फ्रांसिसी गवर्णर जनरल डुपले के दौर में फ्रांस दौलत और दबदबे के मामले में अंग्रेजों से आगे निकल गया था लेकिन भारत में वर्चस्व की लड़ाई में फ्रांस पीछे रह गया लेकिन चंदन नगर एक छोटा शहर ही रहा भारत 15 अगस को आजाद हो गया था लेकिन चंदन नगर दो फरवरी 1951 को ही भारत का इस्सा बन पाया हुगली के किनारे बसे चिंसुरा, बंदेल और चंदन नगर एक जमाने में व्यापार का बहुत बड़ा केंडर हुआ करते थे लेकिन आज ये शहर नींद में डूबे हुए लगते हैं सिवाए इतिहास की चंद बची हुई निशानियों के यहां कुछ भी नहीं है हुआ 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 है